जय महावीर मित्रों मित्रों बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल प्रयास बाई विनोद में। दोस्तों, बहुत सारे मेल Instagram पे मैसेज आते हैं कि पूजा कैसे करें, सरलतम विधि से सबसे जल्दी, टाइम भी ज़्यादा ना लगे और पूजा हम कर लें। तो मित्रों, आज के अंक में इसका जवाब देने का प्रयास किया जाएगा। मित्रों, सबसे बड़ा होता है भाव। आपको कुछ भी ना आता हो, आप सच्चे मन से, सच्चे भाव से, पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ आप कभी भी प्रभु को स्मरण करेंगे, प्रार्थना करेंगे, निवेदन करेंगे, वो आपका स्वीकार होगा और आपको मनवांछित फल की प्राप्ति होगी, प्रभु की दया दृष्टि होगी। जितने भी नए मित्र अभी अभी चैनल पर पधारे हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करना सब कुछ यहाँ पे प्रयास बाई विनोद में तो आपको निःशुल्क मिलता ही है। वैसे भी सब्सक्राइब करने का आपको कोई चार्ज नहीं होता, सब कुछ फ्री होता है, उससे आपको कोई परेशानी भी नहीं होती है। उसके बगल में बेल आइकन होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो टॉप में मिलेगा आपको ऑल नोटिफिकेशन, वहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जितने भी ज्ञानवर्धक वीडियो आते हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। कोई भी एपिसोड आता है ज्ञानवर्धक तो वो आपसे मिस ना हो। तो अभी सबसे पहले बात आती है कि पूजा कैसे करें सबसे कम समय में और मैक्सिमम अच्छा तरीका भी हो। तो सबसे पहले तो पूजा करने का जो वैदिक तरीका है, जो योग्य व्यक्तियों द्वारा कराया जाता है, वो सर्वोपरि है। लेकिन अगर हम रोज नहीं करा सकते, रोज हमारे पास वैसा करने के लिए टाइम नहीं है, आप नित्य कर्म पूजा प्रकाश में ये सब जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। पूजा कैसी करनी है, नित्य कर्म कैसे होने चाहिए, ये सब आप उस पुस्तक के माध्यम जानकारी ले सकते हैं। लेकिन वहाँ पे पूरा विधिवत दिया हुआ है। आज के अंक में हम बात करेंगे कि शॉर्टकट तरीके से, क्योंकि आजकल सब लोग शॉर्टकट ही ढूंढ रहे हैं, फिलहाल ज़्यादा शॉर्टकट नहीं करना चाहिए, लेकिन ये एक विकल्प है, क्योंकि आपके की श्रद्धा और विश्वास पर निर्भर करता है कि प्रभु से आपको कितना प्रेम है, उनके लिए कितनी श्रद्धा है। सब खेल श्रद्धा का होता है। तो कम से कम समय में पूजा का शॉर्टकट तरीका जो हम घर पे करते हैं, फटाफट हो जाए, अच्छे से हो जाए, उसके लिए क्या करना है कि मित्रों, सबसे पहले तो शाकाहार। जितने लोग भी पूजा पाठ धर्म कर्म से जुड़े हुए हैं वो शाकाहार अपनाएं। यदि वो शाकाहार नहीं अपनाते हैं तो फिर नित्य पूजा पाठ ज़्यादा करने का, कम करने का कोई मतलब नहीं। आप ऐसे ही स्मरण करते रहिए, वही बहुत। क्योंकि मित्रों, यदि आप पूजा पाठ धर्म कर्म में रुचि रखते हैं और शाकाहार का पालन नहीं करते हैं तो पिछले एक वर्ष के सारे पुण्य आपके क्षीण हो जाते हैं जिस दिन आप मांसाहार का सेवन, मांस मदिरा का सेवन कर लेते हैं।
पिछले एक वर्ष के सारे पुण्य जितने आपने धर्म कर्म किए होंगे, जहाँ जहाँ भी आप दान पुण्य किए हैं, वो सब एक वर्ष का पिछला हिसाब बराबर हो जाता है जब एक बार आप मांस मदिरा का सेवन करते हैं। तो इसलिए शाकाहार अपनाते हुए आप पूजा करिए। आप दो मिनट करिए, एक मिनट करिए, एक घंटे करिए, लेकिन श्रद्धा, विश्वास, आस्था और शाकाहार के साथ। तो सबसे पहले आप स्नान करेंगे। स्नान करने के पश्चात सबसे पहली पूजा आपकी होगी भगवान सूर्य को जल देना। सबसे पहले हमेशा लाइफ टाइम एक तांबे का लोटा लीजिए, तांबे पीतल ना हो तो मिट्टी का, जो भी उपयुक्त आपके पास यथाशक्ति हो, ये नहीं कि सोने का ही चाहिए, जो आपके पास आपको प्रभु ने दिया है वो। अब उसमें यह है कि आपको स्टील नहीं लेना है, या तो मिट्टी का ले लीजिए या फिर आप पीतल का ले लीजिए, तांबे का ले लीजिए। अब कुछ भी नहीं है तो फिर चलेगा, क्योंकि प्रभु तो देख ही रहे हैं। सबसे पहले सूर्यदेव को जल, तांबे का लोटा, जल लेंगे, अक्षत डालेंगे उसमें, लाल पुष्प डालेंगे, रोली डालेंगे। इतना डालने के बाद ओम घड़ी सूर्याय नमः मंत्र आता है तो ठीक है, नहीं ऐसे ही बोल देते हैं सूर्यदेव को, हे सूर्यदेव यथाशक्ति हमसे जो बन पड़ रहा है वो हम आपके लिए जल समर्पित कर रहे हैं, कृपया इसे स्वीकार करें, जो गलती हो मेरी क्षमा करें प्रभु। और जल ऐसी जगह देना है कि वो गंदी नाली में न जाए, पैर के नीचे ना पड़े, ऐसी जगह थोड़ा सा देख के व्यवस्था से कि गमले में देना है, कहाँ देना है, वो ये स्थान देख के। इस तरह आपको सबसे पहले भगवान सूर्य को जल देना है। फिर आप घर में पूजा करें या मंदिर में पूजा करें, उसके लिए सरल विधि। सबसे पहले सूर्य को जल दे दिया, उसके पश्चात भगवान को थोड़ा सा स्नान कराया गंगा जल से या जल से, मंदिर में या घर में कहीं भी। उनको पोंछने के लिए कोई व्यवस्था रखी, थोड़ा सा कपड़ा कोई रुमाल टाइप का पोंछ दिया। उसके बाद उनको रोली, अक्षत, हल्दी जितना भी आप करते हैं नित्य, वो थोड़ा थोड़ा सा चढ़ाया, अर्पण किया। उसके पश्चात माला फूल भगवान जी को अर्पित अर्पण कर दिया, माला चढ़ा दिया, फूल अर्पण कर दिया। माला के पश्चात फिर आता है नंबर धूप का। आपके पास धूप है, अगरबत्ती है, वो आप भगवान के लिए लगाएंगे। धूप के बाद फिर आप दीप जलाएंगे, उन्हें दीप दिखाएंगे। धूप हो गया, दीप हो गया, उसके बाद फिर नैवेद्य, जो भी भगवान को भोग लगाने के लिए आपने कुछ भी रखा है, कुछ भी का मतलब आपने गुड़ रख दिया है, इलायची दाना जो मीठे वाले वाइट कलर के आते हैं वो दे दिया, कुछ भी फल मेवा मिष्ठान जो भी आपको भगवान ने दिया है, प्रभु ने दिया हुआ, उसमें से आप कुछ भी लेके भगवान को भोग लगाएंगे, कटोरी में किसी में भी। जब भोग लगाएंगे तो भोग रखने के बाद फिर हाथ आंख बंद कर लेंगे, प्रभु से निवेदन करेंगे कि प्रभु जो भी आपने दिया है वो भोग आपको समर्पित है, कृपया आप ग्रहण करिए। मानसिक रूप से आप हाथ रख के प्रभु को खिला भी सकते हैं। फिर उसके बाद तीन बार आप जल गिरा देंगे वहीं पे, थोड़ा सा आचमनी हो आचमनी से गिरा दीजिए। उसके पश्चात धूप हो गया, दीप हो गया, नैवेद्य हो गया, आप एक रुपया यथाशक्ति जो भी आप वहाँ पे दक्षिणा रख के प्रभु से प्रार्थना कर दीजिए, गलती के लिए क्षमा मांग लीजिए एक बार, और प्रभु से प्रार्थना करिए कि प्रभु ये भोग आप स्वीकार करिए, हम आपके बच्चे हैं, जो गलती हो क्षमा करिए। नैवेद्य हो गया, नैवेद्य के बाद आपको जो भी पाठ करना है, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, हनुमान अष्टक, हनुमान अष्टक, सुंदरकांड, कनकधारा, जो भी आपको पाठ करना है, जो भी आपको आता है वो आप पाठ करिए। सब पूजा पाठ करने के बाद आपको आखिरी में करना है आरती। आरती आप कपूर को, कपूर लाके कपूर से आरती करिए। आरती आपको आती है तो आप पढ़ लीजिए, नहीं आती तो ऐसे ही आरती कर लीजिए। आरती करने के पश्चात फिर आप दंडवत प्रणाम कर लीजिए। जो गलती हुई हो, जो क्षमा के लिए जो त्रुटियां हुई हो, उसके लिए आप क्षमा मांग लीजिए प्रभु जी से हाथ जोड़ के कि हे प्रभु, हम करने लायक कुछ नहीं है, आपके आशीर्वाद से हमको जितना ज्ञान मिलता है उतना हम कर रहे हैं, जो त्रुटियां हुई हों, जो गलतियां हुई हों, वो प्रभु जी हमें क्षमा करिएगा। अंत में जिस आसन पे बैठ के आप पूजा कर रहे थे, पाठ कर रहे थे, जाप कर रहे थे, उस आसन के नीचे आचमनी से आप दो बार, बार जल गिराइए, उसके नीचे उसको उठाइए एक तरफ से, उसके नीचे डालिए और उस जल को उंगली से लेके आप माथे पे लगाइए। ओम शक्राय नमः, ओम शक्राय नमः, इस मंत्र को बोल के माथे पे लगाइए, प्रणाम करिए। फिर उसके बाद आप पूजा स्थान से उठेंगे। फिर वो आपको प्रसाद अपने परिजनों में बांटना है, आरती परिजनों में देनी है, ये सब करना है। तो ये रही मित्रों नित्य पूजा की सरलतम विधि।
बिल्कुल सरल तरीके से। अगर ये प्रयास आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि मित्रों जब आप वीडियो को लाइक करते हैं आपको अच्छा लगता है तभी करते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, क्योंकि लाइक करने से एक और ये होता है कि वीडियो बूस्ट होती, बहुत सारे लोगों तक पहुंचती। क्योंकि सबके अक्सर मेल आते हैं, प्रश्न होते हैं Instagram पे कि पूजा कैसे करें, ये कैसे करें, भोग कैसे लगाएं, ये सब प्रश्न होते हैं। तो हमने सोचा एक में ही सब कुछ बता देते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं होता, उससे आपका कोई नुकसान भी नहीं होता है। और उसके बगल में घंटी होती है, बेल आइकन, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो सबसे टॉप में ऑल नोटिफिकेशन होगा, वहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा, तो जिससे लाइव प्रोग्राम, ज्ञानवर्धक वीडियो जितने भी आते हैं उनका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।